नमस्कार, capital tv का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। दिल्ली चुनाव में गजब का संयोग बन रहा है। Rahul Gandhi इस बार चुनाव में अपनी पार्टी कांग्रेस के चुनाव चिन्ह हाथ पर बटन नहीं दबा पाएंगे। वो अपने गठबंधन के सहयोगी आम आदमी पार्टी के चुनाव चिन्ह झाड़ू को अपना वोट देंगे। संयोग एक और भी गजब का है कि गठबंधन दिल्ली में तो है, पर चुनाव प्रचार का शोर थम गया। लेकिन संयोग देखिए, Rahul Gandhi ने आपके किसी प्रत्याशी के समर्थन में रैली तक नहीं की। आज चुनाव प्रचार के आखिरी दिन Rahul Gandhi ने kanhaiyakumar के समर्थन में जनसभा की। जनता से kanhaiyakumar के लिए वोट करने की अपील की, Uditraj के लिए भी वोट मांगे और हाल ही में चांदनी चौक भी प्रचार के लिए पहुंचे थे। पर दिल्ली में राहुल ने केजरीवाल से क्यों बनाई दूरी, इस पर चर्चा करेंगे। साथ ही चुनाव के पहले Rahul Gandhi ने कबूल कर लिया कि पूर्व प्रधानमंत्रियों इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के समय बनाई गई व्यवस्था दलितों और पिछड़े वर्गों के खिलाफ थी। तो कांग्रेस की हकीकत पर भी चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
दिल्ली में वोटिंग 25 तारीख को होनी है, जिसका प्रचार आज थम गया, लेकिन आखिरी दिन Rahul Gandhi, kanhaiyakumar और Uditraj दोनों के समर्थन में रैली की। कोई कमाल कर पाएंगे क्या Rahul Gandhi?
देखिए, Rahul Gandhi पहुंचे kanhaiyakumar का प्रचार के लिए, फिर वहां से मंगोलपुरी भी गए जहां पर महिला विचार विमर्श करवाया और फिर Uditraj के लिए भी प्रचार किया। लेकिन दोनों जगह पर ये गठबंधन दिखा या कांग्रेस के प्रचार करते रहे, क्योंकि कहीं भी आम आदमी पार्टी का संगठन के लोग तो दिखाई नहीं पड़े, ना आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नेता वहां पर उस मंच के आसपास दिखे। मतलब ये अपनी अपनी पार्टी के लिए प्रचार कर रहे हैं, अपने अपने पार्टी के नेताओं को वोट देंगे। जैसा आपने कहा कि ये संजोग है ऐसा कि आम आदमी पार्टी के लिए Rahul Gandhi, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा सारे लोग वोट करेंगे, लेकिन ये तो संजोग इस बात का है कि वोटर लिस्ट में इनका नाम है जहां पर इन्होंने अपना कैंडिडेट नहीं खड़ा किया। लेकिन क्या वास्तव में Rahul Gandhi जाकर सोमनाथ भारती को वोट देंगे? ऐसा लगता तो नहीं है। जो एटीट्यूड है, जो तरीके हैं और जिस तरीके से कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दिल्ली में एक दूसरे के साथ दिखने और दूसरे के लिए काम करने में मतभेद पैदा कर रही है, उससे लगता नहीं है कि arvindkejriwal kanhaiyakumar के लिए वोट दे दे, क्योंकि संजोग ये भी है कि arvindkejriwal सिविल लाइंस के वोटर हैं, मुख्यमंत्री आवास है वहां, और वो पड़ता है नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में, जहां पर उनको kanhaiyakumar के लिए वोट देना पड़ेगा, लेकिन ये लोग वोट नहीं देगा एक दूसरे के खिलाफ। और आम आदमी पार्टी के लिए तो Rahul Gandhi, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा वोट नहीं ही करेगी, क्योंकि ये तो दिख गया जैसे ही arvindkejriwal जेल से बाहर आए उसके बाद से क्या Rahul Gandhi ने मुलाकात की, प्रियंका वाड्रा ने मुलाकात की, सोनिया गांधी से मिलने के लिए arvindkejriwal गए, INDIA Alliance के पार्टनर होते हुए भी कांग्रेस के किसी बड़े नेता के साथ मुलाकात की, साझा यहां पर रैली की। Rahul Gandhi तीनों अपने कैंडिडेट के लिए तीन जनसभाएं करें, लेकिन तीनों जनसभा में arvindkejriwal एक जगह भी नजर नहीं आए। तो ये जो दूरियां दिखाई पड़ रही है और उस दूरियों में और दरार तब बढ़ गई जब Rahul Gandhi ने arvindkejriwal पर सीधा हमला किया। arvindkejriwal की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि उन्हें जेल से जमानत पर बाहर निकाला गया और सुप्रीम कोर्ट की भूमिका रही इसमें। लेकिन Rahul Gandhi ने क्या कहा, जो दलित आदिवासियों की बात, अपने सरकार की व्यवस्थाओं की बात जो आप कर रही हैं कि जो Rahul Gandhi ने एक्सेप्ट किया, उसमें यह बात भी उन्होंने कहा कि अभी देखिए दो मुख्यमंत्री, एक पूर्व मुख्यमंत्री, एक वर्तमान मुख्यमंत्री, इन दोनों को जेल भेजा गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में दोनों की जमानत याचिकाएं आई। एक मुख्यमंत्री जेल से बाहर आ गए और दूसरे पूर्व मुख्यमंत्री जो जेल जाने से पहले तक मुख्यमंत्री थे वो जमानत नहीं ले पाए क्योंकि वो आदिवासी हैं। हेमंत सोरेन की चर्चा कर रहे थे, हेमंत सोरेन के साथ उनका गठबंधन है और झारखंड में दोनों की सरकार है गठबंधन की, लेकिन हेमंत सोरेन की बात तो उन्होंने की और केजरीवाल पर ठीकरा फोड़ दिया कि देखो केजरीवाल, ये केजरीवाल के लिए तो सुप्रीम कोर्ट ने दरवाजा खोल दिया, हेमंत सोरेन को नहीं दिया क्योंकि वो आदिवासी थे, केजरीवाल आदिवासी नहीं है, इसलिए इसे जेल से रिहाई हो गई चुनाव के कैंपेन करने के लिए। अब तो ये बात साफ तौर पर दिख रहा है कि केजरीवाल की जमानत से कांग्रेस के बड़े नेता खुश नहीं हैं और नहीं खड़गे से लेकर सोनिया गांधी से लेकर Rahul Gandhi तक ये चाहते थे कि किसी तरह से केजरीवाल बाहर आ जाए, क्योंकि इन लोगों को ये तो पता है कि बाहर आते ही अभी तो दिल्ली में कांग्रेस के लिए थोड़ा बहुत प्रचार कर रहा है, लेकिन 25 तारीख के चुनाव खत्म होने के बाद ये आम आदमी पार्टी की तरफ से पंजाब में प्रचार करने के लिए जाएगा तो फिर यही बात करेगा कि ये देखो नेहरू गांधी परिवार के लोग, इन लोगों ने कितना भ्रष्टाचार किया, टू जी थ्री जी स्कैम किया, कोयला घोटाला किया, भ्रष्टाचार के पैसे खाए हुए हैं, ये लोग हैं जो पूरे सिस्टम पर कब्जा किए हुए हैं। पंजाब में बात करेंगे तो प्रीवियस कांग्रेस की सरकार की ही चर्चा करेंगे arvindkejriwal, जिसके ऊपर बड़े-बड़े आरोप लगा रहे थे कि यहां ड्रग का कारोबार कांग्रेसियों ने शुरू करवा दिया है पंजाब के अंदर। और ये सारी चर्चाएं जब होगी तो Rahul Gandhi की पार्टी के लोग, यहां तक Rahul Gandhi को भी केजरीवाल के खिलाफ बोलना पड़ेगा। और उसका संकेत तो एक दिन पहले Rahul Gandhi ने दे दिया कि केजरीवाल को जमानत इसलिए मिली क्योंकि एक विशेष तबका का है, वो दलित नहीं है, वो पिछड़ा नहीं है, वो आदिवासी नहीं है, इसलिए उसे जमानत मिल गई। सोरेन जो है आदिवासी हैं, जमानत नहीं मिली। मतलब आपने ये बता दिया कि केजरीवाल को जमानत जो मिली है वो इसलिए नहीं मिली है कि ये करप्ट नहीं है, इसलिए मिली है क्योंकि ये एक विशेष तबका का है। और सुप्रीम कोर्ट पर आपने सवाल उठाया कि वो भी व्यक्तियों को देखकर जमानत देती है और सुप्रीम कोर्ट के जज भी इस बात से प्रभावित रहते हैं। तो दिल्ली में जो चुनाव प्रचार कर रहे हैं Rahul Gandhi, अगर इनको विश्वास होता कि तीन में से एक भी सीट हम जीत पाएंगे तो दिल्ली में ही रहते हैं, अपने कुत्ते के साथ जितना दो घंटा समय बिता लेते हैं उतने में तो दिल्ली में दो रैलियां हो जाती। ऐसा तो है नहीं कि दिल्ली से
लेकिन आज तो मेट्रो यात्रा भी कर रहे थे, मेट्रो में भी नजर आए हैं।
बिल्कुल, तो वही बात हो रही है कि अगर वो मेट्रो में जा सकते हैं तो दिल्ली चुनाव प्रचार के लिए तीन चार दिन तक मेट्रो में ही चारों तरफ घूम लेते, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली के मेट्रो में चले जाते और गली मोहल्लों में जाकर कम से कम छोटे छोटे नुक्कड़ नाटक, नुक्कड़ बैठक भी कर लेते। जैसे ये पहले भी करोल बाग गए थे मोटर मैकेनिकों के साथ, ये बाइक बनाने वालों के पास गए थे, लेकिन करोल बाग जो अब क्षेत्र किसका पड़ गया, करोल बाग जो है वो नई दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में आता है। अब ऐसे में अब करोल बाग की तरफ क्यों नहीं जाकर वो प्रचार कर रहे हैं जबकि आम आदमी पार्टी का प्रत्याशी वहां से है। तो ये दिल्ली में ये जानते हैं कि हम प्रचार करें ना करें, कितना भी जोर लगा लें, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसीलिए इनके ऊपर दबाव इस बात का था कि अगर दिल्ली जैसे जगह पर एक भी रैली एक कंस्टिट्यूएंसी के अंदर नहीं किए तो लोग सवाल उठाएंगे कि Rahul Gandhi पहले ही दिल्ली हार चुके हैं। इसीलिए इनको प्रेशर में आकर एक एक जनसभाएं तीनों कंस्टिट्यूएंसी में करना पड़ा। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये हो गई कि Rahul Gandhi अगर दिल्ली में प्रचार कर रहे हैं और केजरीवाल सहयोगी पार्टी है तो केजरीवाल नहीं आएंगे तो एक सवाल और उठेगा, और वो सवाल उठ चुका है वोटिंग से एक दिन पहले। अब जब ये सवाल उठ चुका है तो फिर दोनों के कार्यकर्ता इस बात के लिए कंफ्यूज हो गए कि हम क्या उस पार्टी को वोट दें जो हमारी सहयोगी पार्टी तो है लेकिन हमारे नेताओं को अपने आसपास भटकने नहीं देता। चाहे arvindkejriwal ही कभी भी अपने प्रचार में कांग्रेस के किसी बड़े नेता को इनवाइट भी नहीं किए। अगर केजरीवाल ये चाहते तो ये तो ऐसी पार्टी के नेता हैं जो कि छोटे-छोटे मुद्दों पर वीडियो कॉन्फ्रेंस कर लेता है, छोटे-छोटे मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, छोटे-छोटे मुद्दे पर लेटर लिख देते हैं, और एलजी की बात आती है तो दिन भर में 20 लेटर लिख देते हैं। तो वो लेटर लिख के ही इनवाइट करते कि भाई मल्लिकार्जुन खड़गे साहब आ जाएं, या फिर राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा को देखिए, दिल्ली के तो प्रचार से वो दूर ही रही हैं, वो हरियाणा में प्रचार कर रही है, हालांकि हरियाणा में भी 25 मई को चुनाव है, लेकिन इससे पहले कम से कम चुनाव से एक सप्ताह पहले पीएम मोदी जब दिल्ली में रैली कर रहे हैं, आप लोगों की नींद नहीं खुल रही है। यहां अमित शाह रैली कर रहे हैं, आप लोग ये नहीं सोच पा रहे हैं कि कम से कम राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा, इन लोगों को तो दिल्ली में रोड शो करना चाहिए, दिल्ली में प्रचार करना चाहिए, लोगों को डोर टू डोर कैंपेन करवाना चाहिए, लेकिन इन लोगों ने नहीं किया, इसलिए कि इनको पता है कि दिल्ली के चुनाव में कुछ नहीं होने वाला है और आम आदमी पार्टी के लिए प्रचार करेंगे तो और हमारी भद्द पीट जाएगी।
और जिस तरह से आज बौखला रहे थे, बयान दे रहे थे, वो तो हार की झलक साफ नजर आ रही थी। लेकिन दलित, पिछड़ों, आदिवासी को लेकर कैसे राहुल गांधी घिर गए हैं?
देखिए, जिस तरीके से राहुल गांधी अपने आप को एक क्रांतिकारी नेता साबित करने में लगे हैं, अब क्रांतिकारी साबित करना है तो उसके लिए क्या करेंगे? वर्तमान सरकारों की बुराई तो करनी ही है, लेकिन आप वर्तमान सरकारों की बुराई करोगे, पीएम मोदी की बुराई करोगे, तो कम से कम ये तो आपको देखना पड़ेगा, आप पर सवाल उठेगा कि सबसे ज्यादा सत्ता में तो आपके परिवार के लोग रहे हैं, सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री रहे, सबसे ज्यादा समय तक कांग्रेस की सरकारें रही, तो इतने सालों तक जो 60 साल से ज्यादा समय तक आप लोग सत्ता में रहे, तो उतने सालों में क्या सारे गरीब अमीर बने हुए थे? आपकी दादी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था और गरीबों को ही हटाने लगी, क्योंकि इमरजेंसी लाया गया। जो कॉन्स्टिट्यूशन की कॉपी लेकर चलते हैं राहुल गांधी और कहते हैं हम तो संविधान के अनुसार काम करते हैं, संविधान की सुरक्षा करते हैं, इसी संविधान का दुरुपयोग तो इंदिरा गांधी ने किया, सबसे पहले आपातकाल लाया, और उस समय जो कांग्रेसियों ने कांड किया था वो अब तक सामने दिखाई पड़ रहा है। उसकी चर्चा होते रूह कांप जाती है कि कैसे लोगों को पकड़ पकड़ कर रेल के डब्बों में भर दिया जाता था, जेलों में जगह नहीं थी, सारे आंदोलन करने वाले लोगों को जेल में भर दिया गया था, यहां तक कि कई बड़े नेताओं की मौत के लिए भी ये जिम्मेदार है। जयप्रकाश नारायण की मौत नहीं, हत्या मानी जाती है कि हत्या की गई थी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी की हत्या की गई थी। जवाहरलाल नेहरू को उनकी माता ने लेटर लिखकर कहा था कि आप इनका पोस्टमार्टम तो करवाइए, आप कैसे तय कर लेते हो कि नेचुरल मौत हुई थी, वो ही जम्मू कश्मीर में। तो ये इनके ऊपर कई ऐसे आरोप हैं जिससे राहुल गांधी अपने आप को मुक्त तो नहीं कर सकते, लेकिन ये सोचते हैं। एक तरफ यही राहुल गांधी हर जगह जाएंगे तो अपने परिवार के उपलब्धियों के आधार पर खुद को वोटिंग करने के लिए कहते हैं। रायबरेली में, अमेठी में दोनों जो भाई बहन हैं ये कहते हैं राजीव गांधी ने ये किया, इंदिरा गांधी ने ये किया, जवाहरलाल नेहरू ने ऐसा कर दिया, हमने क्या किया वो बात नहीं करेंगे। तो फिर जवाहरलाल नेहरू को वोट देने के लिए या फिर चुनाव लड़ने के लिए बुलाओ, इंदिरा गांधी को चुनाव लड़वाओ या राजीव गांधी को चुनाव लड़वाओ, वो तो अब है नहीं। उन्होंने जो किया उसके बदले उन्हें वोट दिए गए, उस समय सरकार बनी उनकी, उस समय उनको जिताया गया, कभी हराया गया। लेकिन अब जो वोटिंग हो रही है वो आपके कामों पर होगी, आपके बाप दादाओं के काम पर नहीं होगी। जो उन्होंने किया उसके बदले उन्हें पारितोषिक मिला, प्रधानमंत्री वो बने। लेकिन आप क्या कर रहे हो ये अपने उपलब्धि गिनाने के लिए नहीं है। तो ये जो क्रांतिकारी बनने की कोशिश कर रहे हैं उसमें अपने ऊपर भी उंगली उठा रहे हैं कि देखो भाई, हमने सिस्टम को देखा है, हमारे दादा, हमारे दादी, हमारे पापा, सबके सरकारों के समय में, इवन मनमोहन सिंह की सरकार के समय में भी दलितों आदिवासियों के लिए कुछ विशेष नहीं किया गया, लेकिन हम करेंगे। अब ये क्या करेंगे? ये सबका सर्वे करवाएंगे, ये सबको अमीर बना देंगे, लाखपति करोड़पति बना देंगे। कैसे बनाएंगे पता नहीं। ये नहीं है कि ब्लूप्रिंट आप दो कि हम इस आधार पर करेंगे। कैसे करेंगे? सबके अकाउंट में एक एक लाख रुपया डाल देंगे, कहां से लाओगे पता नहीं। तो ये जो स्थितियां हैं ये इसीलिए बनी है कि केजरीवाल स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स यहां पर चलने लगी कि दिल्ली में जिस तरह से मुफ्तखोरी में पैसे दिए, मुफ्त की सुविधाएं दी और फिर लोगों, लोग भ्रमित होकर इसको सरकार बनवा दिए, उसी बात को लेकर ये कंफ्यूजन है, इसलिए राहुल गांधी ऐसा कर रहे हैं। लेकिन पीएम मोदी ने क्या कहा उस पर तो ध्यान देना पड़ेगा। एक तरफ राहुल गांधी बोल रहे हैं कि देखो भाई, हमारे बाप दादाओं ने गलती की, हम वो गलती नहीं करेंगे, हम बेहतर तरीके से एक कम्युनिस्ट सरकार चलाएंगे। इनके कहने का मतलब वही है कि इन लोगों ने समाजवादी सरकारें चलाई, हम प्योर कम्युनिस्ट सरकार चलाएंगे, सारी संपत्ति का राष्ट्रीयकरण कर देंगे, जैसे इंदिरा गांधी ने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, एयरलाइंस का राष्ट्रीयकरण किया, फिर बाद में पछतावा आया तो मनमोहन सिंह के समय इन लोगों ने पूरे ग्लोबलाइजेशन को एक्सेप्ट कर लिया, प्राइवेटाइजेशन को एक्सेप्ट कर लिया, नई व्यवस्था ला दी, आर्थिक उदारीकरण का सिद्धांत लाया। ये इनके सब सरकारों में सामान्य तौर पर दिखाई पड़ता है कि आप लोगों ने सारा एक्सपेरिमेंट कर लिया है। और ऐसे में पीएम मोदी ने कह दिया कि ये जो लोग हंगामा कर रहे हैं, ये मान ले कि अब आगे बारी इनकी है कि केवल शराब घोटाला नहीं है, शराब घोटाले के साथ नेशनल हेराल्ड का मामला भी चल रहा है। पीएम मोदी ने साफ तौर पर पहली बार जिक्र किया राहुल गांधी और सोनिया गांधी के लिए कि नेशनल हेराल्ड घोटाले में जो इन लोगों ने 5000 करोड़ रुपया हड़पा है, एक एक रुपए का हिसाब होगा और उसे उन लोगों को वापस किया जाएगा जिनके मेहनत से ये बना है। इसलिए ये संभावना सामने आ गई कि 4 जून के बाद फिर से सोनिया गांधी और राहुल गांधी को समन जाना है। पीएम मोदी ने खुले मंच से ये बता दिया कि ये शराब घोटाला तो छोड़ो, इस पर तो कार्रवाई हो रही है, ये जो आगे नेशनल हेराल्ड पर होने वाली है, इन लोगों की संपत्ति जो जब्त होगी उस पर आगे ध्यान दो। ये लोग जो छटपटा रहे हैं अब ये भी जेल के अंदर जाएंगे। उन्होंने तो लगभग ये संकेत दे दिया कि बस जून का इंतजार करो, वो तारीख नहीं बताए लेकिन लगभग महीना बता दिया कि 4 जून के बाद इन लोगों का एक एक हिसाब लेंगे। ये जो हैं जातीय सर्वेक्षण करवा रहे हैं, हम करप्शन का सर्वे करवाएंगे और उस करप्शन के सर्वे में इनकी संपत्तियों की जांच होगी और सारे संपत्ति जब्त करके लोगों को लौटाए जाएंगे। मतलब राहुल गांधी ने आफत मोल ले लिया। ये सारी जो बातें की, मुद्दे उठाए और पीएम मोदी की मिमिक्री कर रहे हैं, ये समझ नहीं पा रहे थे कि इस बार पीएम मोदी इतने एग्रेसिव होंगे और उसके बाद अगला नंबर इन्हीं दोनों मां बेटों का होने वाला है।
बिल्कुल लगता है नंबर लग ही गया है। बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो दिल्ली चुनाव में राहुल गांधी फंस चुके हैं, साथ ही अपने बयान को लेकर भी घिर गए हैं। राहुल गांधी ने हाल ही में कहा था कि वो जानते हैं कि किसी समाज को संचालित करने की प्रणाली कैसे काम करती है। साथ ही उन्होंने इस व्यवस्था में दलितों और पिछड़ों पर भी बात की थी, जिसको लेकर पीएम मोदी ने उन पर निशाना साधा है। पीएम ने कहा है कि कांग्रेस के शहजादे ने कबूल किया कि पूर्व प्रधानमंत्रियों इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के समय बनाई गई व्यवस्था दलितों और पिछड़े वर्गों के खिलाफ थी। तो राहुल खुद बयान देकर एक्सपोज हो चुके हैं। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।